दोस्तो, उन्नी सगस्त सावन का आखिरी सोमवार के दिन एक चीज जरूर खा लेना पूरे साल जम कर पैसा आएगा. जी हाँ दोस्तो, उन्नी सगस्त सावन का आखिरी सोमवार की आप सभी दर्शकों को धेर सारी शुभ कामना है. दोस्तो, इस बार सावन का आखिरी सोमवार उन्नीस अगस्त को है और इस दिन यानि उन्नीस अगस्त सावन सोमवार पर बहुत सारे विशेश शुभ योग का निर्मान हो रहा है। जीवन में खूब धन संपदा आएगी और भोलेनात की कृपा आपके उपर सदैव बरस्ती रहेगी। इस दिन आप कुछ करे या न करें पर 19 अगस्त सावन का आखिरी सोमवार के दिन यह फल जरूर खा ले। महीने में शिव भक्त भगवान शिव की विधी विधान से पूजा अर्चना करते हैं और सावन के महीने के सोमवार का महत्व और भी अधिक होता है। इस माह में शिव की पूजा अर्चना करने से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सावन के महीने में भगवान शिव और माता पारवती की विधी विधान से पूजा करने भक्त की मनोकामनापूरी होती है। इसके साथ ही सावन के सोमवार व्रत रखने से भोले नाथ की विशेश कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, सावन महीना का आरंभू 22 जुलाई 2024 दिन सोमवार से हो चुका है और सावन महीने का समापन 19 अगस्त को होगा। कहा जाता है, इस सावन के महीने में किसी भी व्यक्ति ने भगवान भोले नाथ की थोड़ी सी भी पूजा साधना क्रिया कर ली, तो उस व्यक्ति के जीवन की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। उस व्यक्ति के जीवन के हर कश्ट खत्म हो जाते हैं और उस व्यक्ति के जीवन में धन आना शुरू हो जाता है। भक्तों वीडियो आगे शुरू करें। उससे पहले भगवान भोले नाथ के सच्चे भक्त प्राचीन ग्यान चैनल की इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव सच्ची श्रद्धा से लिख दें जिससे की भगवान भोले नाथ जी का आशीरवाद आपको सीधे प्राप्त हो सके माना जाता है कि एक दिन प्रकाश के रूप में शिवजी प्रकट हुए थे और 19 अगस्त सावन का आखिरी सोमवार के दिन अगर आप सिर्फ पूजा पाठ करते हैं तो यकीन मानिए जीवन में सुखों की प्राप्ती होती है और तमाम तरह के प्रयोग हम करते हैं लेकिन अंजाने बस हम कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं कि पूजा में मिलने वाले पुन्य की जगह हम कहीं न कहीं पाप के भागी हो जाते हैं या फिर हमारी पूजा ही निश्फल हो जाती है ऐसे में वो कौन सी चीज है जिन्हें भूल कर भी नहीं करना चाहिए शिवजी की पूजा में और कैसे बचें आईए जानते हैं दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें जब भी आप शिवालय जाएं शिवजी पर जल अर्पित करें तो जहां पर से जल बाहर निकलता है उसको कभी मत लागे उसे हम जलहरी कहते हैं उसे नहीं लागना चाहिए उसे लागने से बहुत दोश लगता है आपका स्वास्थ भी खराब हो सकता है दूसरी बात आपने देखा होगा शिवजी की पूरी परिक्रमा नहीं की जाती आधी परिक्रमा ज़रूर करें और तुलसी के पत्ते भूल कर भी शिवजी को अर्पित मत करना कभी-कभी जाने अंजाने में शिवलिंग पर कुछ लोग सिंदूर अर्पित कर देते हैं, यह सब स्त्री और देवी शोभा की वस्तु हैं, और भोले नात तो ठहरे बैरागी, तो उन्हें ये चीजें कभी अर्पित नहीं करना चाहिए, भक्तों, हम जो पूजा करते हैं, तो प्रभु की भक्ती में बहुत ज्यादा ही डूब जाते हैं, ऐसे म और भी बहुत तरह की गलतियां हो सकती हैं, ऐसे में ध्यान रखें, एक तो सफेद या लाल रंग के वस्त्र धारण करके, आप पूजा कर सकते हैं, संभव हो तो इस दिन जब आप शिवलिंग पर जल अर्पित कर रहे हो, तो तब जल के साथ साथ दूद दही घी, शहद श इसलिए हम शिवलिंग के पास का चरणामृत प्रसाद करते हैं, भक्तों, सावन, सोमवार के दिन, अगर आप रात के समय पूजा करते हैं, प्रदोशकाल में करते हैं, तो आपको इसके फल ज्यादा मिलते ही, हालांकि रात्री जागरण का भी विधान है, भक्तों, जगत माता पारवती की पूजा करें, दोनों का आशीरवाद एक साथ आपको मिलेगा, बेल पत्र बिना अर्पित किये तो आपकी पूजा ही अधूरी रह जाएगी, आप उस पर, चंदन केसर या फिर अगर पाउडर वाला चंदन है, तो उसे पानी में घोल कर आप ओम लि नहीं होती, चावल तूटा हुआ नहो, इस बात का ध्यान रखें, साथ ही शिवजी की पूजा में एकदम काला वस्त्र पहन कर, पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए, इससे भगवान शिव क्रोधित हो जाते ही, हमेशा भगवा रंग पहन कर ही इश्वर की अराधना, भक्ति साथना पूजा वरत आधी करनी चाहिए, भक्तों, भगवा रंग बड़ा ही शुभ और मंगलकारी माना गया है, इसे देख शक्तियां सक्रिय हो जाती है, भक्तों, सावन सोमवार के दिन सूर्य उदै से पहले उंट जाना चाहिए, वरत आधी में आठ बजे के बाद सनान क करना अत्यंत मंगलकारी माना गया है, इससे सकारात्मक्ता आपके उपर हमेशा वास करती है, भक्तों, शिव लिंग पर आप जल अर्पित करते हैं, तो प्लास्टिक के लोटे से जल अर्पित कभी न करें, इससे भगवान शिव क्रोधित हो जाते हैं, और आप शंक से जल क्योंकि शंक चूड नामक राक्षस का वध शिव जी नहीं किया था, इसलिए शंक से जल अर्पित मत करना, वरना शिव जी रूष्ट हो जाएंगी, आपकी पूजा स्वीकार नहीं करेंगे, शिव जी की पूजा में तुलसी के पत्ते का प्रयोग बिलकुल भी न करें, आ क्योंकि भगवान शिव बैरागी हैं, इस दिन घर में जगडे कलेश लडाई, जगडे मुह से गंदी गालियां नहीं देना चाहिए, किसी को अपशब्द नहीं बोलना चाहिए, सावन सोमवार के दिन भोग विलास नहीं करना चाहिए, नहीं तो अगले जन्म में आपको क किसी ऐसे योनी में जाना पढ़ सकता है, जो बहुत ही भयानक हो सकती है, इस दिन ऐसा करने पर नरक की प्राप्ती हो जाती है, दोस्तों जहां तक संभव हो, वरत रखें, वरत नहीं रखते हैं, तो सात्विक भोजन घर में बनाएं और ग्रहन करें, शराब, लहसुन, प् शिव जी के करीब रहेंगे, उतना ही जल्दी आपको उनकी कृपा अवश्य मिलेगी, क्योंकि पूरे साल हम इस सावन सोमवार का इंतजार करते हैं, भला हम इस दिन को कैसे छोड़ सकते हैं, इसलिए भगवान शिव की आराधना सावन सोमवार पर हर हाल में करना चाहिए, दोस्तों, इसके साथ ही और भी कुछ ऐसी चीजें हैं जो शिव जी की पूजा में महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि शिव जी की पूजा में अबीर जरूर अर्पित करें और पूजा खत्म होने पर समाप्त होने पर दक्षणा जरूर दें, दक्षणा में देने के लिए पान भी शिवलिंग पर अर्पित नहीं करना चाहिए इस बात का विशेश ध्यान रखें नारियल अगर आप छड़ाना चाहते हैं तो शिवलिंग के पास उसका जल हटा कर नारियल अर्पित कर सकते हैं लेकिन शिवलिंग पर नारियल जल मत छड़ाना कमल का फूल अर्पित कर सकते हैं पर कुछ चीजों का ध्यान जरूर रखिएगा दोस्तो आप जानते हैं सावन सोमवार के पावन अवसर पर वह कौन सी पाँच चीजें हैं जिन्हें घर में लाने से भोले नात की कृपा सदैव बनी रहती है भगवान शिव इन चीजों के साथ आपके घर पर चले आते हैं तो आईए जान लेते हैं भक्तों भगवान शिव के डमरू सावन सोमवार के दिन डमरू घर में अवश्य लाना चाहिए और इस दिन भगवान शिव की पूजा में डमरू जरूर बजाना चाहिए इससे भगवान शिव प्रसन्न होते हैं हमेशा भगवान शिव के पास डमरू जरूर रखना चाहिए दोस्तों अगर आपके घर में शिव परिवार की कोई तस्वीर या मूर्ती नहीं है तो इस खास मौके पर यानि सावन सोमवार के दिन शिव परिवार को घर में जरूर लाएं इसके साथ ही भगवान शिव की क्रिपा सदैव आपके परिवार पर बनी रहेगी दोस्त सावन सोमवार पर रुदराक्ष अवश्य लाएं शिव पुरान के अनुसार एक मुखी रुद्राक्ष साक्षाद भगवान शिव का ही रूप है। इसे गले में धारन करने से मनुष्य की हर इच्छा पूरी हो सकती है। अगर इस रुद्राक्ष की पूजा करके धन स्थान यानि तिजोरी में रखा जाए तो धन से संबंधि उन्जय यंत्र लाकर अपने पूजा स्थान पर स्थापित कर रोज उसकी पूजा करते हैं तो इससे सुख सम्रिद्धि बनी रहती है। इसके साथ ही भगवान शिव भी खिंचे चले आते ही ऐसे घर में सदैव भगवान शिव का वास होगा। दोस्तों, शास्त्रों के अ नुसार माना जाता है कि एक त्रिशूल अगर किसी मंदिर में भेट किया जाए यह अपने हाथों से खुद लगाया जाए तो ऐसे व्यक्ति को जन्मों जन्मों तक गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता। भगवान शिव की कृपा ऐसे व्यक्ति पर हमेशा बनी रहती दोस्तों सावन सोमवार पर मंदिरों में एक त्रिशूल अवश्य दें। खास सावन सोमवार के दिन ही ऐसा करें लेकिन बाकी दिन भी आप ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों शिव पुरान के अनुसार मानना जाता है कि सावन सोमवार पर व्रत धारी को धतूरा अवश्य खा लेना चाहिए। भले ही आप थोड़ा सा खाएं लेकिन जरूर खाएं। इससे व्रत पूरा हो जाता है। इस दिन धतूरा खाने से संपूर्ण फलों की प्राप आपों से मुक्ती मिल जाती है। आपको मोक्ष की प्राप्ती होती है। आपके लिए स्वर्ग के दर्वाजे खुल जाते हैं। लेकिन दोस्तों आज का समय एक ऐसा समय है जिसमें लोगों के पास समय बहुत कम है। चाहते हुए भी कई लोग भगवान भोलेनात के लिए व्रत नहीं रख सकते हैं। क्योंकि उनकी खुद की परिस्थितियां ऐसी हैं, खुद की ऐसी परिशानियां हैं जिसके चलते वह पूरे दिन सावन के सोमवार की ना पूजा कर सकते हैं, ना व्रत रख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो 15 महीने के सोमवार का व्रत नहीं रख सकते हैं। पूरे दिन विधि विधान से भगवान भोलेनात की पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं।